इस बचों यह हम किसी चीज का मापन करने जाते हैं जैसे आपको पीछे पढ़ाया गया कि मापन किसे कहते हैं और कौन-कौन सी मून भहतिक रासियां कौन सी ब्यूतपन भहतिक रासियां है और कॉन-कॉन Σी रास्यों को मापन करने के लिए कॉन-कॉन से उसके क्या है Pat तो इन मात्रों के लिए कि रेक् dug तो कई एंद बनाएगेगे जब नहीं किसी चीज का मेजर्मेंट लेते हैं हम्में यम्तर की क्या होती है आवश्रक्ता होती है इनम तो सबसे पहले यहां ध्यान देने यो के बात तो मैं इसमें जो है काने का मुखलब की थोड़ी बहुत कमी रह जाती है जिसे हम तुल्ठी बोलते क्या अब रभाती है इस implemented शृंधा और क्या यहां परी सुद्धता कि सी तो दोनों चीजे क्या है एक ही है लेकिन बैज्यानिक कार्यों के लिए बचों यह थार्थता और परिशुद्धता को निम्न रूप से परिवासित किया जाता है है कि किसी माप की अथार्थता वह मान है जो वह बताती है कि किसी दास्त का मापा गया मांच उसके वास्तित मान के लिकाट है जैसे मैं आपके बताओं कि स्वाल जीता वास्तित मान है pragma explained सब्सक्राइब अगर आपने माप लिया और जी की वेलू जो है देखा जाए तो नाइन पॉइंट आकर आपने सिक्स की निकाला है मीटर प्री सेकेंड इसक्वायर तो यह जो यह थाकता अब कि यह कितना नजदीक है यह देखा जाता है कि यहां कि माप हमारे वास्तुत मान के कितना क्या है निकट है जैसे एक लड़का जो है इसी जी का मान मान निकाला है अब यह कह सकते हो कि यह पहले लड़के द्वारा जो माप ली गई है वह वास्तुत मान के ज्यादा क्या है निकट है और यह ज्यादा निकट नहीं है तो यह ज्यादा यह थाक्त है अब एक शाकृत इसके कि ने कि वास्तुत मांन के कितना क्या है कि आप राजा पौइंट मारा परीशुद्धता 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 यह बता ति यह किसमा ईकास किस обсतेमा तक कि वह पहुंच Ajaj है ने के लिए दोनों तो प्रशुदता है या को परेशुदता बराबर मान की है है कि जैसे आप देखिए हर एक यंट्र की जो है आपनी ये क्या है स्रीमा है जैसे मैं आपको बता दूँ कि अगर मैं वीटर पैमाना लेड़ूं इंचल जो आप प्रयूप करते हो जिसके 15 एंगी मिकल की लंबाई याद क्या कर सकते हो माप सकते हो तो आप एक इंचल को पांच छे साथ आप नव 않았 дост वर सकंची सक्टैप्र जहरे था जो 350 पांच को लिए थी कोई माम है एक घोष्प्स क्रणी मिटर हो असाव सरफ सकते हैं 1 एक आप सकते एक ऐसाप सब्सक्राइब लेकिन अगर इससे आप कोई नाप यहां पड़े जाती है नापते समय तो महां आप एक अंदाजा लगाते हो अंदाजा अर्थादी यहां वहां पे यहां लगाते मतलब एक अनुमान लगा जाते कि लगभग इतना होगा तो लगभग का मतलब आपने जो माप लिया वह त्रूटी हो गई क्यों लगभग की बात आई तो दस्थान तक कर सकता है लिंग कोई माप अगर इस मिली मीटर के बीच में आजाए बीच में या थोड़ सब्सक्राइब करेंगे तो वहां पर तूटी आने की संभावना है तूटी क्यों आई क्यों कि है यह अपनी सीमा को क्या है कि अनुसार यह इसको मेजरमेंट नहीं मिला क्योंकि यह दसमरों की कितने अस्तां तक सुद्ध नाप सकता एक उसी तरह से बच्चों हर मापकेंद्र का अपनी एक क्या है सिमा है अगर उससे छोटी माप अगर ले जाए तो निश्चित है कि वह तूटी आ जाएगी उसमें जैसे मैं आपको बदादो ले ले लिजे एक लीटर ले लीजे उससे आप जक नाप सकते हैं नेकिन एक लेटर से अगर आप आप सेको दिया है कि कि आधा लीटर का मेजरमेंट ले लिजे तो आप उसमें अंदाजा लगाएंगे कि आधा हो गया है आधा भर दिये तो कितना हो गया आधा लीटर लेकिन वहां पर तुटी आजस आ सकती है एक लीटर सुद्ध एक लीटर को क्या को जा सकती है। मापी जा सकते उसे मापक कहते हैं अब चोन, जैसे मैं आपको बताओं कि ध्यान दीजिएगा जहां पे मीटर पैमाना फेल हो जाता है तो हम किसका प्रयोग करते हैं का लंबाई आपने के लिए तिनम अगर जहां पर वर्नियर कैलिपर्स जो है कि विफल हो जाए अर्थात असुद्ध माप देने लगे तो जो है कि करने का मतलब यह कि हम जो है इस्कूगे या गुलाई मापी का प्रयोग करते हैं लेकिन जो है रागया सवाल कि हर एक मापक यह परका जो ह है वर्नियर कैलिपर्स का आपक माँ जीरो दस्मलों जीरो एक सेंटी मीटर होता है तो मैं आपको बताओ कि मैं एक चीज़ है कि अब हमारे पॉइंट आजाए कि दोटी जी से आपने कोई माप लिया कैसे पता चल गया कि वह ठोटी है निश्ची तक कोई उसकी स्टेंडर वैलू वास्तिक रियल वैलू पता होती है उससे कंपेरिजन किया जाता है तुलना की जाती है बच्चों यह आखिर जो है कि करने का मतलब यह कि सही है कि क्या है गलत है तो मेरे करने कंपली यह उसके कितना नजदीक है तो हर एक चीज का एक स्टैंडर मान मानक मान यह वास्तिक मान पता उता है रहो होनी जा रहे हैं तो अगर देखें कि अगर उससे भी ध्यान दीजीट सब्सक्राइब तो और कि माप दें यह से मैं चीज्च बतातव बॉड़ी के लिए बतातो बच्चों कि भोजन नमें बताया जाता है तो मतलब क्या है चीतना आप सहज महसूस करते हैं आपको खाओगे अगर अधिक खाना खालोगे तो फूड को आई नीं की भी आपको दिक्कत होना प्रारम हो जाएगी मतलब तमाम तरह की समस्या है तो हमेशा संतुलन की इस्थिती है तो जब किसी माप को हम लेते हैं तो उसके वास्पिक मान से न हमें कम मापना है न क्या है अधिक मापना यदि कम नाप दें तो कम नापना भी तुरूटी है और अधिक मापना भी क्या है तुरूटी है न कम चाहिए न क्या चाहिए ज्यादा बिलकुर ऐसा हो नहीं पाता है जरूर हम वास्तुक मान के या परिकल्पित मान से हम कुछ पीछे या क्या है कुछ क्या है आगे चले जाते हैं मान हमारा मेजरमेंट इससे हमें पता चलता है कि ली गई माप में क्या है तूटी आ गई है तीया चीज आप समझेगा तो तूटी का मतलब क्या है तूटी आपसे जैसे देख अरिवासित कर सकते हैं कि कि किसी भावतिकरास के वास्तुक मान और मां पे गए मान के अंतर को हम तूटी कहते हैं तूटी आ दो प्रकार के वहती बच्चों एक होती सिस्टमेटिक होती है एक क्या होते रेंडम एरर माने क्रमबद तूटिया और क्या है कि याद्रिशिक तूटि दो तरह की तूटी संभाव है विशिक्स में तो मैं आपको तूटी बताता हूं जैसे किसी बहुत इकरास के है करणे ये जानते है कि प्रियोग करता की जिए ऑनुगाव हीनिता के कारण घरी तूटी ठीथी वहुसकती है यादावरत की परिवर्ता के कारण resolved सब्सक्राइब करना है तो इसके कारण भी कारण के कारण सब्सक्राइब करना यह कारण का मतलब जैसे आप इंचत बना रहे हैं कंपनी लगायों बच्चों को जो है कि इंचर बना के देंगे तो वास्ति जो माप है माली जिए दस खान की इतनी दूरी को हम दस उपर आपर भागों में बढ़ना है आपने जो है इतनी ही दूरी को कितने भागों बाढ़ दिया इसका मतलब क्या हुआ इंचर आपकी क्या हो जाएगी पारे की तुन नाम क्या हो जाएगी छोटी लिगिन अंक तो उद्द्न ही मिलेंगे एक से कहां तक दस तक तो यदि अपूरां सांकन हो कम लिग दें या बड़ी तो यहां से यहां तक कि लंबाई आप में इसे देखने का पर जाता है उससे बड़ी शाफधानी रखिजाते अगर उस अनसान पर हमें थोड़ा दोड़ी इदर उदर हो जाए तो निशीत है कि माप में टूड़ी का होना जाएगी संभाव है और पिच्छर टूड़ी के बारे में भी आपको बताएंगे देखें या यहंत्र का तूड़ी है खास करके अगर हम स्कूगेज में देखें बचों मुख्य पैमाना होता एक वार्णियर पैमाना होता है दोनौं में सुन्य होते हैं जुक्ता होता है जब हम दोनों पाइमानों को बार-बार प्रयोक करने से ऐसा हो कि कभी-कभी हम देखें तो हमारे जो कि करने का मुख्य पैमानी की या तो आगे रहा जाता या तो तोड़ा सा कहां चला आता है Рिदात्मक होती ए इसी तरह से वेर्नियर कैलिपर्स या क्या है अरे इस्क्रूगेज या क्या है गुलाई मापी है जिसमें पिछट टूटी आते हैं पिछट टूटी का मतलब यह है कि उसमें बृत्ती पैमाना होता है बच्चो एक मुख्य पैमाना होता है तो वह एक चूड़ी पे होता है जिसे हम घुमाते हैं जब एक ही दिसा में रैचिट को हम घुमाते हैं बार बार तो ऐसा होता है कि जो मुख्य पैमाना है वह और उसका बृत्ती पैमाना है और चूड़ी एक साथ आगे जाते हैं लेकिन यंद्र को कई वर्सों से अगर हम प तो तुरंत पीछे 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 आती नहीं वह वहीं पर रहेचित क्या होता है जबकि परिवनता रहता है जिसके कारण पीछे करेंगे तो वह उसी अस्थान पर क्या करेगा गूमेगा जिसके करन बिचे का आना जो एक आने कम निस्टीत हो जाता है इसी लिए कुछ समय के बाद पेचमापी परिवर्दित करके दूसरा नए प्रयोग किया जाता है कि प्रायोबिक तक्निक या कारण का तोटी का विप्राय क्या है जैसे कोई मापक यंत्र अगर आपको दे दिया जाए उस मापक यंत्र को कहां लगाना है किस तरह से आपको यूज करना है अलग बटन दबा दिया होंगे तमाम तरह की दिक्रतों को घेलते हैं चीज़ को जब नहीं चान पाएंगे अगर पकड़ा दिया जाए उसके बारे मं आपको जानकारी हो निचे जैसे मैं आपको छोड़ा से इक्जांपल देता हूं कि हमारा थर्मामेटर जो शरीर का ताप मापता है तो उसको किसी भी तरीके से हमारी बाड़ी के इंटर्नल पार्ट से उसका संपर्ख होना चाहिए लेकिन डाक्टर के पास जाते हो तो जो है कि काने का अपने दे कि उसको वास्तों में कह प्रियोग करने के लिए दिया गया है वहीं प्रियोग किया जाए जेसए मूल का काम है हो χानि है वहां प्रभावयोगा जाचीनी का काम हो वहां प्रभावयोग होग है या प्रायोग everyday की अकपुन्ता कि आधकी समझने आई है लेकिन आप उसको जहां यूज करना है वहां पर यूज नहीं कर रहे हैं तो जानकारी की हो गई तो कुछ नुकुछ थोड़ी लापरवाई हो जाती है या अनुभव हीनता रहती है प्रयोग करने जा रहे है अचानक बातावरण में परिवर्तन हो जाए हवा के गती में परिवर्तन हो जाए तो इन परिवर्तनों का हमारे प्रयोग पर पड़ता है अशर पड़ता है जिससे की घिंगर करन लृष अगर दूटी नेक्स्ट घृडडियो में आपको बता एक